इस परिपथ का अवलोकन करके बताएं कि 4 ओम, 10 ओम, 5 ओम और 2 ओम के प्रतिरोध में कितनी विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। यह भी बताइए कि ए बी के बीच में लगे हुए 20 ओम के प्रतिरोध में कोई धारा क्यों नहीं प्रवाहित हो रही। साथ ही आपको बताना है कि ए डी के बीच में 4 ओम का प्रतिरोध था, उसकी जगह जैसे ही मैंने 20 ओम का प्रतिरोध लगाया तो ए बी के बीच में धारा क्यों प्रवाहित होने लगी। ध्यान से देखें, अब धारा क्यों प्रवाहित हो रही। तो आइए देखते हैं इसका सलूशन। देखिए, 2 ओम के प्रतिरोध में कितनी धारा, 4 ओम के प्रतिरोध में कितनी धारा, 10 ओम के प्रतिरोध में कितनी धारा, 5 ओम के प्रतिरोध में कितनी धारा। अब विभवांतर देखिए, एडी के बीच में 8 वोल्ट का विभवांतर, बीडी के बीच में 8 वोल्ट का, सीडी के बीच में 12 वोल्ट का, बीसी के बीच में 4 वोल्ट का। ये क्यों है?